बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष बंशीधर भगत शनिवार को ऋषिकेश दौरे पर थे। वहीं बीजेपी युवा मोर्चा के कार्यकर्ताओं ने प्रदेश अध्यक्ष का जोरदार स्वागत किया। इससे पहले युवा मोर्चा के कार्यकर्ताओं ने स्कूटर रैली निकालकर लोगों को सरकार की ओर से कराए जा रहे कामों से भी अवगत कराया। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष का ये दौरा बेहद ही अहम माना जा रहा है। वहीं कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए बंशीधर भगत ने कहा, आज प्रदेश में विकास की लहर है। रेल प्रोजेक्ट हो या फिर राष्ट्रीय राजमार्ग से जुड़े हुए कार्य, सभी कार्यों को समय पर पूरा कर जनता को विकास का तोहफा दिया जा रहा है। राज्य में सभी लोग एक बार फिर बीजेपी के पक्ष में अपनी खुली राय बना चुके हैं। उन्होंने कार्यकर्ताओं से एकजुट होकर काम करने का आह्वान किया और कहा कि सभी लोग सरकार के कराए जा रहे कार्यों को घर घर तक पहुंचाएं। गैरसैंण में कल से शुरू होने जा रहे Uttarakhand विधानसभा के बजट सत्र के लिए कांग्रेस ने पूरी तैयारी का दावा किया है। कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष प्रीतम सिंह ने कहा कि सत्र के दौरान विपक्ष बढ़ती महंगाई, बेरोजगारी, बदहाल अर्थव्यवस्था, स्वास्थ्य व्यवस्था समेत कई मुद्दों को सदन में उठाएगी। इसके साथ ही कांग्रेस विधानमंडल दल की बैठक में आगामी रणनीति पर भी मंथन किया जाएगा। पौड़ी के कोट ब्लॉक में बन रहे सीता सर्किट को लेकर सर्किट हाउस में SN Babulkar advocate की अध्यक्षता में बैठक आयोजित की गई। बैठक में सीता सर्किट को धार्मिक पर्यटन के रूप में विकसित करने के लिए समस्त अधिकारियों से क्षेत्र के निरीक्षण की रिपोर्ट मांगी गई। वहीं SN Babulkar ने जानकारी देते हुए कहा कि सरकार की ओर से माता सीता लोक न्यास समिति का गठन किया गया है, जिसमें अन्य सदस्यों को भी जोड़ा जा रहा है। साथ ही कहा गया है कि सीता सर्किट के निर्माण के बाद इससे जुड़े दर्जनों गांव विकसित होंगे और कई लोगों को रोजगार भी मिलेगा। वहीं स्थानीय विधायक मुकेश कोहली ने बताया कि सीता माता मंदिर को अयोध्या के श्री राम की तरह ही भव्य बनाया जाएगा। HRDA के खिलाफ अब हस्ताक्षर अभियान शुरू कर दिया गया है। यह अभियान जन विकास संघर्ष समिति की ओर से चलाया जा रहा है। समिति के अध्यक्ष मास्टर कुशलपाल सिंह का कहना है कि HRDA के प्रावधान इतने कड़े हैं कि आम गरीब किसान इन्हें पूरा नहीं कर पाता, फिर प्राधिकरण उस पर उनके मकान की लागत से भी ज़्यादा जुर्माना लगा देता है। उन्होंने कहा कि सरकार ने प्रदेश पहाड़ी से विकास प्राधिकरण हटा दिया गया है, लेकिन हरिद्वार में अभी ये लागू है, जिससे लोगों में आक्रोश है। उन्होंने मांग की है कि मैदानी जनपद खासकर हरिद्वार से भी प्राधिकरण को खत्म कर HRDA के खिलाफ हस्ताक्षर अभियान जन विकास संघर्ष समिति ने चलाया।
हमने पहले भी ज्ञापन भिजवाया था माननीय मुख्यमंत्री जी को। अब हमने, क्योंकि अभी तक कोई कार्रवाई नहीं की गई है, तो एक हस्ताक्षर अभियान चलाया हमने और हज़ारों की संख्या में हस्ताक्षर कराए लोगों से, ताकि उनका भी समर्थन मिले। और आज हमने वही हस्ताक्षर युक्त प्रपत्र जोड़कर आज माननीय राज्यपाल महोदय को ज्ञापन माननीय SDM महोदय के माध्यम से भिजवाया है। उसमें हमारी यही मांग है कि जो विकास प्राधिकरण है उसको ग्रामीण क्षेत्रों से बिल्कुल समाप्त किया जाए और जो हमारी नगर पंचायत नगर पालिकाएँ हैं उनमें भी जो शुल्क की दरें हैं उनको न्यूनतम किया जाए, ताकि आम आदमी अपना नक्शा स्वीकृत करा के अपना मकान आसानी से बना सके।
सर, जो ये विकास प्राधिकरण का मामला है, इसमें एक प्रदेश में दो नियम लागू हो रहे हैं और इस नियम के आधार पर हमने यहाँ पे ज्ञापन दिया है SDM महोदय को माननीय राज्यपाल जी के लिए, जो हस्ताक्षर अभियान के अंतर्गत आता है। और अगर इसको नहीं हटाया गया यहाँ से तो इसके लिए सड़क से लेकर सदन तक हम आंदोलन करेंगे और हिंदू जागरण मंच इसके लिए सदैव आगे रहेगा।
ये जन विकास कल्याण समिति लक्सर है और उनका ज्ञापन मिला है। उसमें उन्होंने कहा है कि जिला स्तरीय जो विकास प्राधिकरण है उनको जो है उसमें जो संशोधन करते हुए और हरिद्वार में भी जो है इसको समाप्त करने की कार्रवाई की जाए। तो ये ज्ञापन हमें मिला है, हम उसको उच्च स्तर को प्रेषित कर देंगे।
हमने।
Uttarakhand के चमोली में रोजगार की मांग को लेकर प्रदर्शन किया। दरअसल प्रदर्शनकारी रेलवे प्रभावित संघर्ष समिति गौचर और रानो द्वारा रेलवे प्रभावित को उनकी योग्यता के अनुसार रेलवे साइट भटनगर में रोजगार देने की मांग कर रहे हैं। ये प्रदर्शन रेलवे संघर्ष समिति के अध्यक्ष गजेंद्र नयाल और रनो संघर्ष समिति के अध्यक्ष वीरेंद्र भंडारी के नेतृत्व में निकाली गई। इस दौरान एक प्रतीकात्मक शव यात्रा निकालकर कंपनी के मुख्य गेट पर प्रतीकात्मक शव दाह किया गया। रोजगार की मांग को लेकर प्रदर्शन, रेलवे प्रभावितों के लिए रोजगार की मांग को लेकर यह प्रदर्शन किया गया। काशीपुर में महिला को लोन देने के नाम पर दुष्कर्म का मामला सामने आया है। महिला ने आरोप लगाते हुए कहा है कि बीती शाम युवक ने उसे लोन दिलाने के बहाने उसे अपने घर बुलाया और धोखे से कोल्ड ड्रिंक में नशे की दवाई मिलाकर उसे दे दी, जिसके बाद आरोपी ने महिला के साथ दुष्कर्म की वारदात को अंजाम दिया, जिसकी सूचना पीड़ित महिला ने पुलिस को दी है। तो वहीं पुलिस ने भी महिला की शिकायत पर धारा 376 के तहत मामला दर्ज कर लिया है और आगे की कार्रवाई शुरू कर दी है।
क्या कार्रवाई की जाए?
देखिए, एक पीड़ित महिला के द्वारा जो है एक व्यक्ति के विरुद्ध जो एक 376 की FIR लिखाई गई है, जिसमें उनके द्वारा आरोप लगाया गया है कि उनको लोन नहीं देने के नाम पर जो है उनको शोषण किया गया है। तो उनके FIR पर तत्काल, उनके एप्लीकेशन पर तत्काल FIR पंजीकृत की गई है और उसमें वैधानिक कार्रवाई आगे की शीघ्र की जाएगी।
Uttarakhand के चमोली में सड़क के 32 दिनों से आंदोलनरत ग्रामीण गैरसैंण पहुंचकर जोरदार प्रदर्शन किया। प्रदर्शनकारियों ने रामलीला मैदान एक सभा का आयोजन किया और सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। सड़क संघर्ष समिति के अध्यक्ष दयाल सिंह ने कहा कि पूरा क्षेत्र आंदोलन के साथ है। दुख तो इस बात का है कि जिन प्रतिनिधियों को ग्रामीणों के साथ होना चाहिए वो आज आंदोलनकारियों से कह रहे हैं कि आंदोलन से ही सड़क मिलनी है तो आंदोलन करते रहें। उन्होंने कहा कि नेता भूल रहे हैं कि देश आंदोलन से ही आजाद हुआ। सभी आंदोलन प्रदर्शनकारियों ने प्रशासनिक अधिकारी को मुख्यमंत्री के नाम पर अपना 35 मांगों वाला एक प्रार्थना पत्र सौंपा।
मत जाना। अरे यार, हम यहाँ किसी का कत्ल करने के लिए थोड़े आ रहे भाई। ये 35 सूत्रीय मांग।
छोड़ के सड़क निर्माण की मांग के लिए यहाँ पे आई हूँ। मैं अपनी सरकार से बस इतना पूछना चाहती हूँ कि अगर कोई नेता बीमार होता है तो आप रातों रात उसको हेलीकॉप्टर ले जाके पता ही नहीं चलता है यहाँ पे कि राजनेता कहाँ पहुँच गया है। और हमारे स्वास्थ्य के लिए यहाँ पे मतलब किसी भी प्रकार का मतलब हमारे लिए कोई भी प्रकार की व्यवस्था नहीं है। सरकार से बस यही सवाल है, एक राजनेता के लिए, एक पॉलिटिक नेता के लिए कानून अलग है और एक आम आदमी के लिए कानून अलग है। आप हमें इतना बता दीजिए, एक राजनेता क्या स्पेशल है और एक आम आदमी में क्या स्पेशल नहीं है। बस हमें इतना बताइए आपकी राजनेता के लिए कानून अलग है और आम आदमी के लिए कानून अलग है। अगर कानून अलग अलग है तो हम अपना सड़क निर्माण का ये हक छोड़ देंगे, अपनी विकास की मांग आपसे नहीं करेंगे।
अपने सड़क आंदोलन के लिए आ रखी हूँ, जिसके लिए हमें एक साल हो गया है। हमने 29 फरवरी 2020 में यहाँ आंदोलन भी किया था। हमारे क्षेत्रीय विधायक जी ने हमें आश्वासन दिया था कि 2 महीने तक कार्य हो जाएगा और अभी तक एक साल हो गया है, हमारी सरकार ने कुछ भी कार्य नहीं किया। जिसमें हमने 26 जनवरी 2021 से भूमि खुद खुदान शुरू कर दिया है और उसके बाद फिर भी हमारी शासन प्रशासन ने कोई भी सुध नहीं ली है। और फिर हमने 16 फरवरी से हमने क्रमिक अनशन शुरू कर दिया है और आज यहाँ पर आंदोलन के लिए आ रखे हैं। यदि हमारी सरकार हमें हमारे अधिकार नहीं देती है तो हम आगे भी आंदोलन करेंगे और 27 फरवरी से हम भूख हड़ताल पर बैठेंगे और आने वाले चुनाव का बहिष्कार करेंगे।
हमारे ये आंदोलन एक साल से चल रहा है। बीच में जो पेंडेमिक आ गया उसके कारण ये बीच में थोड़ा सा स्थगित हो गया था, क्योंकि लॉकडाउन होने के कारण कुछ कामकाज गवर्नमेंट का कुछ कामकाज नहीं हो सका। इसके बाद जब 4 जनवरी को हमने यहाँ पर हमारे जो माननीय विधायक जी और हमारे सांसद जी यहाँ पर आए थे जियो टावर का उद्घाटन करने मालकोट रोड हेड पर, तब विधायक जी को हमने एक अल्टीमेटम दिया था जिसमें कि गवर्नमेंट को हमने 25 तारीख तक का टाइम दिया था कि 25 तारीख तक वो हमारे ये तो सड़क का काम जियो लाए, ये काम शुरू करें या हमसे संपर्क करें। तो सरकार ने न प्रशासन ने हमसे कोई संपर्क नहीं किया, इसलिए हमने ग्रामीणों ने 26 तारीख से अपना रोड सेल्फ अपने टूल से अपने उससे अपना काम करना शुरू कर दिया। <clears throat> और आज तक आज 32 दिन हो गए। इसके बीच हमने 16 तारीख से हमारा कार्मिक अनशन भी था। आज 32 दिन होने के बाद सरकार ने न प्रशासन न सरकार हमारे पास आई और न सरकार ने हमारी सुध ली। अभी आगे का प्रोग्राम हमारा 27 तारीख कल से हमारा आमरण अनशन शुरू है।
हमारे यहाँ सड़क नहीं होने के कारण कितने बुजुर्ग लोग बीमार हो गए हैं, कितनों की तो डेथ हो गई है रास्ते में। ये क्या अभी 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 भी हो रहा है। हमारे सड़क खोदने के बीच में भी अभी दीवान हयात सिंह बिष्ट की भी तबीयत बहुत ख़राब हो रही है, डंडी कंडी के सहारे उन्हें भी ले जाया जा रहा है। 2-3 चक्कर ऊपर नीचे ऊपर नीचे कर दिया। गांव वाले बहुत परेशान है सड़क नहीं होने के कारण। बुजुर्ग लोग 2-3, एक सुंदरी देवी हो गई और शोभन सिंह बिष्ट हो गया, कुंवर सिंह बिष्ट हो गया, इनकी भी मौत हो गई है सड़क नहीं होने के कारण, क्योंकि घर तक नहीं पहुंच सके ये, आधा रास्ते में इनकी दम तोड़ दी।
हल्द्वानी में एक ट्रक और कार में भीषण टक्कर हो गई। टक्कर इतनी जोरदार थी कि कार के पर खच्चे उड़ गए। हादसे में कार सवार 4 लोगों की मौके पर ही मौत हो गई। बताया जा रहा है कि ऑटो कार में 7 लोग सवार थे, जिनमें से 4 लोगों की मौत हो गई, जबकि 3 लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। बताया जा रहा है कि टक्कर इतनी भीषण थी कि कार के परखच्चे उड़ गए। हादसे की वजह से आसपास हड़कंप मच गया। लोगों ने इसकी सूचना पुलिस को दी और मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भिजवा दिया और घायलों को अस्पताल में भर्ती कराया। साथ ही पुलिस ने मामला भी दर्ज कर लिया है।
ये मामला लालकुआ कोतवाली क्षेत्र का है। इसमें आमने सामने की टक्कर में एक कार और एक कैंटर के जब टक्कर हुई तो उसमें कार में जो सवार लोग थे वो उनको काफ़ी नुकसान हुआ है। मौके से पुलिस ने लोगों को भेजा है। 4 लोगों की इसमें मृत्यु हो चुकी है और 3 लोग घायल हैं। तीनों का इलाज सुशीला तिवारी हॉस्पिटल में चल रहा है। पुलिस के द्वारा उस कैंटर को पकड़ लिया है और उसके चालक की खोज की जा रही है। मामले में अग्रिम विधिक कार्रवाई लाई जा रही है।
रुड़की के भगवानपुर थाना क्षेत्र के शाहपुर चोली गांव में बिजली विभाग की लापरवाही के कारण बाइक सवार 2 युवक हाईटेंशन लाइन की चपेट में आ गए, जिसमें से एक की मौत हो गई जबकि दूसरा गंभीर रूप से घायल हो गया, जिसे उपचार के लिए अस्पताल भेजा गया। दरअसल सहारनपुर जिले के फतेहपुर थाना क्षेत्र के क्राल्टी गांव निवासी 2 युवक भागलपुर के शाहपुर चोली गांव में सैलून की दुकान चलाते हैं। रोजाना की तरह दोनों युवक घर से दुकान के लिए निकले थे, लेकिन रास्ते में ही हादसे का शिकार हो गए। फिलहाल पुलिस ने मृतक को पोस्टमार्टम के लिए भिजवा दिया है और घायल को उपचार के लिए अस्पताल भिजवा दिया गया। सूचना पर मृतक के परिजन भी मौके पर पहुंच गए।
ये बच्चे घर से चले 9 बजे, रास्ते में तार इनके ऊपर बिजली का गिर गया। एक बच्चा वहीं का वहीं फूक गया, मोटरसाइकिल पे थी वह फूक गई वहीं की वहीं। एक बच्चा अस्पताल में है। कोई मुआवजा मिलना चाहिए, गरीब आदमी है जी, कोई नौकरी एक बच्चों को हमारे मिलनी चाहिए। से आए थे भगवानपुर, इनका दुकान थी नाई की, वहाँ पर आ रहे थे, दुकान थी इनकी, वहाँ से आ रहे थे ये, तो रास्ते में इन साथ में घटना हो गई।
किस जगह घटना हुई है ये?
ये उत्तरांचल में हुई है जी, छापुर छल्ली गाँव में। अच्छा अजी ये लापरवाही उनकी है, बिजली विभाग वालों की है लापरवाही।
किसकी लापरवाही मानते हैं आप इस दुर्घटना?
रास्ते में तारों की देखभाल नहीं करते, खिंचाई नहीं करते तार टूट।
काशीपुर के मिस्सरवाला में देर रात एक अमरूद के बाग में सिलेंडर में आग लगने से एक युवक झुलस गया। सूचना पर पहुंची पुलिस ने युवक को सरकारी अस्पताल पहुंचाया, जहां डॉक्टर ने उसे मृत घोषित कर दिया। आपको बता दें कि काशीपुर कोतवाली के मोहल्ला किला में रहने वाला चंदन सिंह पिछले 4 सालों से अमरूद का बाग ठेके पर लेकर चला रहा था। देर रात सिलेंडर फटने से उसकी झोपड़ी में आग लग गई। आग लगने से सोनू गंभीर रूप से घायल हो गया। सूचना मिलते ही पुलिस बल ने उसे अस्पताल पहुंचाया, जहां डॉक्टर ने उसे मृत घोषित कर दिया।
कुंडा थाना क्षेत्र में कल साई की बात है, एक घटना हुई थी। एक व्यक्ति जो है एक अमरूद का बाग है, उसमें चौकीदारी का कार्य किया करता था और उसी बाग में वो एक झोपड़ी बनाकर रहता था। उसमें कल शाम के वक्त जो है झोपड़ी में एक सिलेंडर था, तो सिलेंडर में ब्लास्ट हो गया और ब्लास्ट के कारण पूरी झोपड़ी में आग लग गई और ये जो व्यक्ति था इसकी भी जो है उस दुर्घटना में जो है दुखद मृत्यु हो गई है। पुलिस जो है मौके पर पहुंच गई थी। पुलिस के द्वारा बॉडी को कब्जे में लिया गया और उनका पोस्टमार्टम और पीएम करवाने के बाद जो है बॉडी जो है उनके घर वालों को सुपुर्द की जाएगी।
रुड़की के कुंजा बहादुरपुर में करोड़ों की लागत से छात्रावास बनाया गया था, लेकिन विभागीय और जनप्रतिनिधियों की लापरवाही से भवन की हालत खस्ता हो चुकी है। मोहितपुर में कस्तूरबा आवासीय बालिका विद्यालय है, जिसको भवन में शिफ्ट कराया गया था। वहीं खस्ता हाल छात्रावास की आज तक चारदीवारी नहीं हो सकी है, जिससे छात्राओं को रहने की व्यवस्था मिल सके। वहीं भगवानपुर विधायक ममता का कहना है कि भवन को बर्बाद नहीं होने दिया जाएगा, लेकिन ये सब काम जब कांग्रेस सत्ता में आएगी तब हो पाएगा।
कांग्रेस पार्टी की सरकार के समय में वो आवासीय विद्यालय का गठन वहाँ पर हुआ था। वो बालिका विद्यालय मोहितपुर में चल रहा है, कस्तूरबा गांधी आवासीय बालिका विद्यालय वहाँ पर भी चल रहा है। कोरोना काल में समस्याएं रही। ये आवासीय विद्यालय भी छोटा है क्योंकि यहाँ सुरक्षा के पूरे पुख्ता इंतजाम नहीं है। यहाँ आपने भी देखा कि यहाँ चार दीवारी नहीं है, चार दीवारी ना आ पाने की वजह से अभी पिछले कुछ समय से यहाँ पर गुलदार का आतंक भी मचा हुआ है। तो सुरक्षा की दृष्टि से यहाँ पर अभी बालिका विद्यालय को शिफ्ट करना संभव नहीं है। भविष्य में बहुत नज़दीक जल्दी ही उसे शिफ्ट किया जाएगा। बालिका विद्यालय कस्तूरबा गांधी आवासीय बालिका विद्यालय मोहितपुर में चल रहा है, मैंने आपको बताया। और वहाँ अभी गुलदार का आतंक पिछले लगभग 1.5 साल से मचा हुआ है, तो सुरक्षा की दृष्टि से भी।
पौड़ी के पाबौ सहित 15 विकास प्रखंडों के सभी मनरेगा कर्मचारियों ने 2 दिन के काम बहिष्कार का ऐलान कर दिया है। जेई, डीपीओ, रोजगार सहायक, कंप्यूटर ऑपरेटर 2 दिन तक कार्य बहिष्कार करेंगे। बताया जा रहा है कि प्रदर्शनकारी अपनी 8 सूत्रीय मांगों को लेकर कार्य बहिष्कार पर हैं। वो पिछले 10 से 12 सालों से अपनी मांगों को लेकर शासन प्रशासन से मांग कर रहे हैं, लेकिन उनकी मांगों पर अमल नहीं किया जा रहा, जिसके विरोध में उनके द्वारा बैठक का भी बहिष्कार किया गया है। कर्मचारियों ने बताया कि उनकी 8 सूत्रीय मांगों में उन्हें नियमित किया जाए, हिमाचल के तर्ज पर उन्हें ग्रेड पर दिया जाए, सभी कार्मिकों को ईपीएफ बीमा व स्वास्थ्य संबंधित सुविधाएं मुहैया कराई जाए और जिन मनरेगा कर्मचारियों को जिलों में हटाया गया है उन्हें दोबारा कार्य पर रखा जाए। उत्तरकाशी में कोरोना का अब एक भी मरीज नहीं है। अस्पताल इस समय पूरी तरह से कोरोना फ्री हो चुका है। जनपद में अब तक 1,56,100 से ऊपर कोरोना के सैंपल लिए गए हैं, जिसमें 3,754 की रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव आई है। राहत की खबर जनपद के लिए ये है कि आज जिला अस्पताल में एक भी कोरोना मरीज नहीं है। वहीं जनपद के जिला अस्पताल में कोरोना के अहम भूमिका निभाने वाले सीनियर फिजिशियंस धर्म सेतु ने कहा कि इस समय जनपद में एक भी कोरोना पॉजिटिव मरीज नहीं है। साथ ही उन्होंने सभी से अपील की है कि कोरोना के नियमों का पालन करें, अस्पताल भीड़ वाली जगहों में मास्क पहनकर जाएं और हाथों में सैनिटाइज करते रहें। अस्पताल में एक भी कोरोना मरीज अब नहीं है। मुख्यालय पौड़ी में जहां 6 सालों बाद निर्माणाधीन कलेक्ट्रेट भवन आज तक तैयार नहीं हो सका है, वहीं इसके निर्माण के लिए एक बार फिर 1 करोड़ रुपए की जरूरत है। वर्तमान कलेक्ट्रेट के सामने दीनदयाल पार्क में निर्माणाधीन 3 मंजिले भवन के कलेक्ट्रेट समेत अन्य विभागीय कार्यालयों में शिफ्टिंग पर एक बार फिर 1 महीने का समय तय किया गया है। दूसरी तरफ अंग्रेज काल में बने पुराने कलेक्ट्रेट भवन को धरोहर भवन मानने के साथ आसपास की बिल्डिंग्स को तोड़कर हेरिटेज पार्क भी बनाए जाने की योजना है। रुद्रप्रयाग के नगरासू में युवा कल्याण और प्रांतीय रक्षक का ट्रेनिंग कार्यालय खत्म हो गया है। इस मौके पर मुख्य अतिथि के रूप में पहुंचे पुलिस अधीक्षक गणेश कोहली ने प्रशिक्षण लेने वाले पीआरडी स्वयंसेवकों को संबोधित किया और कहा कि इस प्रशिक्षण का भविष्य में निश्चित तौर पर ट्रेनिंगों को लाभ मिलेगा। उन्होंने पीआरडी स्वयंसेवकों से हरिद्वार कुंभ मेले में लगने वाली ड्यूटी में पूरी कर्तव्य निष्ठा से निर्वहन करने का आह्वान किया।
आदमी का यहाँ पर उठना, बैठना, चलना या उनका सैल्यूट करना, इससे प्रतीत होता है कि आपका प्रशिक्षण यहाँ पर अच्छी उच्च कोटि का दिया गया। मैं आपके प्रशिक्षकों को एसआई श्री दामोदर प्रसाद पुरोहित जी को और प्रशिक्षक श्री अनिल नेगी जी को बधाई देता हूँ कि उन लोगों ने आपका जितना दिन का भी जो प्रशिक्षण दिया है, बड़े अच्छे कम समय में और बड़ा अच्छा प्रशिक्षण दिया है। ये आपकी वर्दी पहनने का तरीका, आपका उठना बैठने चलने फिरने के तरीके से ही पता लग जाता है कि आपने कितना अच्छा उच्च कोटि का।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.